थायराइड की बीमारी एक बहुत ही कॉमन बीमारी है और थायराइड की बीमारी को लेके बहुत सारे सवाल भी उठते रहते हैं कि थायराइड होता क्यों है, थायराइड होता क्या है, थायराइड प्रेगनेंसी में क्यों हो जाता है, क्या प्रेगनेंसी के बाद भी थायराइड कंटिन्यू रहता है या वो ठीक हो जाता है, क्या मर्दों में थायराइड की बीमारी होती है, hypothyroidism क्या होता है, hyperthyroidism क्या होता है, इन दोनों के लक्षण क्या क्या होते हैं और इसके नुकसान क्या हो सकते हैं। तो इस वीडियो में दोस्तों हम यही सारी बातें करने वाले हैं और डिटेल में बात करेंगे कि थायराइड की बीमारी एक्चुअल में है क्या। thyroid gland आपके गले में यहाँ पे एडम्स एप्पल के पास होती है और जब ये ग्लैंड या तो बहुत तेज काम करती है या काम करने में सुस्ती करती है तो ये दो बीमारियां पैदा करती है। अगर ये सुस्त हो जाती है तो इसको hypothyroidism कहा जाता है और अगर ये बहुत तेज काम करती है तो इसको hyperthyroidism कहा जाता है। और इन दोनों के सिम्टम्स या लक्षण जो है बिल्कुल एक दूसरे के उलट है। तो पहले बात कर लेते हैं कि इसके लक्षण क्या होते हैं। अगर हम hypothyroidism की बात करें तो मरीज को एक तो नींद बहुत ज़्यादा आती है, मरीज को सुस्ती बहुत ज़्यादा आती है और ऐसा लगता है कि चलो पूरे समय सोते रहते हैं। वज़न बढ़ता है, हालांकि भूख कम लगती है, मरीज खाना कम खाता है, फिर भी उसका वज़न लगातार बढ़ता जाता है। बाल गिरने की समस्या हो जाती है, फीमेल में मेंसेस इर्रेगुलर हो जाते हैं। अब क्योंकि प्रेगनेंसी के दौरान तो मेंसेस आते नहीं है तो उन दिनों शायद आपको ये मेंसेस का इरेगुलरिटी ना पता लगे, लेकिन प्रेगनेंसी के बाद या जिन फीमेल्स को थायराइड है, hypothyroidism है, उनके मेंसेस इरेगुलर हो जाते हैं। इसके अलावा दिल की धड़कन थोड़ी सुस्त रहने लगती है, मरीज को कॉन्स्टिपेशन हो जाता है, स्किन बहुत ज़्यादा रफ एंड ड्राई हो जाती है, यहाँ तक कि आप अगर स्किन पे ऐसे कुछ स्क्रैच करते हैं तो वहाँ पे एक सफ़ेद सी लकीर बन जाती है और कई बार मरीज डिप्रेशन में भी जा सकता है। इसके उलट जो hyperthyroidism होता है, लेकिन उसमें मरीज बहुत खाता है, भूख बहुत ज़्यादा लगती है, लिन एंड थिन होता है, बहुत ज़्यादा एक्टिव रहता है, तो बिल्कुल उसके उलट लक्षण होते हैं। डायरिया हो सकता है, पैल्पिटेशन हो जाता है, हार्ट रेट बढ़ जाता है, ये hyperthyroidism की बीमारी के लक्षण होते हैं। लेकिन प्रेगनेंसी में hypothyroidism होता है तो यहाँ पे हम इसी के बारे में आगे फर्दर और बात करने वाले हैं। उसके बहुत सारे कारण हो सकते हैं। सबसे बड़ा कारण तो यही होता है कि ड्यूरिंग प्रेगनेंसी बहुत सारे हार्मोनल चेंजेस होते हैं और क्योंकि थायराइड भी एक हार्मोन से रिलेटेड बीमारी है, इसलिए प्रेगनेंसी में अक्सर थायराइड की बीमारी हो जाती है। दूसरा एक बड़ा कारण होता है थायराइड होने का, स्टेरॉइड्स का ज्यादा इस्तेमाल करना। जब स्टेरॉइड्स का ज्यादा इस्तेमाल होता है, बहुत सारे क्वैक्स जो है स्टेरॉइड्स का भरपूर इस्तेमाल करते हैं, तो वो आपके सिस्टम्स को, हार्मोनल सिस्टम को सप्रेस करते हैं, जिसकी वजह से भी आपको hypothyroidism होने का खतरा बन जाता है। हालांकि आयोडीन की कमी से, घेंघा रोग में इस तरह से भी थायराइड की बीमारी डेवलप हो सकती है। थायराइड की बीमारी प्रेगनेंसी में दूसरे कॉम्प्लिकेशंस भी डेवलप कर सकती है।
इवन डिलीवरी में भी कुछ कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं, इसलिए थायराइड का कंट्रोल रहना बहुत ज़रूरी है। और साथ ही साथ ये आपके बच्चे पे भी असर डाल सकता है, इवन पैदा होने के बाद भी उसको थायराइड की बीमारी पैदा हो सकती है। इसलिए आपको ड्यूरिंग प्रेगनेंसी थायराइड का लेवल मेंटेन करके रखना चाहिए और अपने डॉक्टर से सलाह मशवरा करते रहने चाहिए। इसलिए प्रेगनेंसी के दौरान TSH या पूरे थायराइड फंक्शन की जांच कराना बहुत ज़रूरी हो जाता है, ये जानने के लिए कि आपको कहीं थायराइड की बीमारी डेवलप तो नहीं हो रही है और सही रहते उसका समय पे इलाज कर दिया जाए। तो बात कर लेते हैं कि थायराइड का इलाज क्या है, इसका बचाव क्या हो सकता है। तो देखिए, सबसे अच्छा तो प्रिवेंशन यही है कि आपको जैसे ही डायग्नोस हो जाता है कि आप प्रेग्नेंट हैं तो आप अपना थायराइड का लेवल ज़रूर चेक करा लें, थायराइड फंक्शन ज़रूर टेस्ट करा लें और उसमें देखिए कि आपका TSH का लेवल बढ़ तो नहीं रहा है जो प्रेगनेंसी में नॉर्मल रेंजेस होते हैं उसके हिसाब से। अगर प्रेग्नेंट नहीं है तो आपको वो नॉर्मल रेंजेस चेक करने चाहिए जो नॉन प्रेग्नेंट पॉपुलेशन के लिए हमने ऊपर बताई है। अगर आपको थायराइड हो जाता है तो फिर आपको खाने पीने में भी एहतियात बरतने की ज़रूरत है। आप ज़्यादा से ज़्यादा हरी सब्जियों का इस्तेमाल करें, ऐसी चीज़ें खाएं जिनमें जिंक की मात्रा ज़्यादा हो, थोड़ी एक्सरसाइज करें सो that आपका ब्लड सर्कुलेशन बना रहे और अपने डॉक्टर की गाइडेंस के अकॉर्डिंग ही सारी चीज़ें करें, अपने आप से कोई नया इलाज ना करें। कई बार ये भी होता है कि डॉक्टर आपको शुरुआत में आपके थायराइड लेवल के हिसाब से TSH के लेवल से दवाई शुरू करता है और बाद में उसको एडजस्ट करने की जरूरत होती है। हो सकता है आपके थायराइड के लेवल शुरू में ज़्यादा हो और आपका डॉक्टर आपको थोड़ी ज़्यादा डोज दे, 100 या उससे ज़्यादा माइक्रोग्राम पर डे की डोज दे, लेकिन धीरे धीरे जैसे आपका थायराइड कंट्रोल होने लगे तो डॉक्टर हो सकता है उसको 50 या 25 माइक्रोग्राम तक लेके आ जाए, या अगर आपका थायराइड कंट्रोल नहीं है तो डोज और भी बढ़ जाए। तो इसलिए हर 3 महीने पे थायराइड की जांच करा लेना बहुत ज़रूरी है और डोज एडजस्ट कराना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप गलत डोज खाएंगे तो ये भी आपके लिए नुकसानदेह साबित हो सकती है। थायराइड की जांच ज़रूर कराएं। अगर आप थायराइड चेक करा के रखेंगे और आपका थायराइड नॉर्मल रहेगा प्रेगनेंसी के दिनों में तो बहुत ज़्यादा चांसेस है कि आपको प्रेगनेंसी के बाद, डिलीवरी के बाद फिर थायराइड डेवलप ना हो। कुछ दिन दवाई खा के शायद आपका ये छूट जाए, लेकिन कई बार बहुत सारे केसेस में ये कंटिन्यूड हो जाता है और आपको काफ़ी लंबे समय तक दवाई खानी पड़ती है। तो अगर आपको ये वीडियो दोस्तों अच्छा लगा हो तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, बेल आइकन का बटन दबाना बिल्कुल ना भूलें, सो that इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको समय पे मिलते रहें। Thank you, धन्यवाद।